Welcome to my channel Chanda food and craft. दोस्तों, इस महाशिवरात्रि में आपके लिए लेके आई हूँ sabudana ki khichdi recipe. यह बिल्कुल खिली खिली किस तरीके से बनती है, मैं एक टिप्स टिप्स के साथ आपको बताऊंगी। तो आइए दोस्तों, इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम एक बड़े बाउल में एक कप sabudana लेते हैं। Sabudana हमें मोटे दाने का लेना है और इसमें हम पानी डालकर इसको अच्छे से हाथों से रगड़ कर इसको बिल्कुल साफ़ करना है। आप देख रहे हो मैं बिल्कुल हाथों से इसको अच्छे से मसल मसल कर साफ़ कर रही हूँ, तो ताकि इसका जो एक्स्ट्रा स्टार्च है वह निकल जाए। जैसे जैसे मैं हाथों से इसको रगड़ रही हूँ तो इस जो पानी हमने डाला था वह बिल्कुल सफ़ेद होते जा रहा है। ये जो एक्स्ट्रा स्टार्च निकलेगा तभी हमारा पानी बिल्कुल सफ़ेद हो रहा है। अब हम इसको क्लीन कर चुके हैं। अब हम इसको एक छलनी में डालकर इसका पानी निकाल देते हैं। जो छलनी में हमारे sabudana बचे हैं वह वापस इसी बॉल में डालेंगे और इसको हम दो बार फिर से साफ़ करेंगे। फिर से हम इसमें पानी डाल लेते हैं। काफ़ी लोगों की शिकायत होती है कि हमारी साबूदाने की खिचड़ी खिली खिली नहीं बनती है, तो उसकी एक तो वजह होता है कि आप साबूदाने को अच्छे से रगड़ रगड़ कर साफ़ नहीं करते। जब तक उसका स्टार्च नहीं निकलेगा तब तक साबूदाने की खिचड़ी बिल्कुल खिली खिली बनकर तैयार नहीं होगी। अब हम इसको देखिए तीसरी बार इसमें पानी डालकर साफ़ कर रहे हैं। अब इसका पानी थोड़ा सा क्लीन होने लग गया है। ये हमने तीन बार धोकर अच्छे से तैयार कर लिया है, उसका पानी झाड़ दिया है। अभी इसमें पानी है साबूदाने में, तो हमें भिगोते समय जो मैं आपको जो ट्रिक्स बता रही हूँ उसमें हम हमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बिल्कुल दो से तीन चम्मच पानी डालकर छींटे मारने हैं, क्योंकि sabudana हमारा धुला हुआ है तो उसमें काफ़ी पानी पहले से है। हमें भिगोते समय पानी बिल्कुल नहीं डालना है। इस तरीके से हमने जो पानी डाला है वह बिल्कुल दो चम्मच के करीब डाला है। इसको छः घंटे के लिए भीगने देते हैं। अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। इसके लिए एक कढ़ाई ले लेते हैं। इसमें हम आधा कप मूंगफली ली है जिसको हम रोस्ट होने देते हैं। मूंगफली जब तक हमारी रोस्ट होती है तब तब तक हमें इसको लगातार चलाते हुए कढ़ाई में जलाना है। ये देखिए मूंगफली हमारी भून चुकी है, उसका छिलका भी उतरने लग गया है। इसको हम एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर कर इसका छिलका उतार कर इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। पाउडर हमें बिल्कुल मोटा नहीं बनाना है, दरदरा करना है। ये साबूदाने हमारे बिल्कुल भीग कर तैयार हो गए। आप देख सकते हैं बिल्कुल एक एक खिला खिला दाना बनकर तैयार हुआ है। इसको हाथों से जब हम दबाएंगे तो बिल्कुल यह मैश हो रहा है। हमारे साबूदाने बिल्कुल भीग कर अच्छे से तैयार हो गए हैं।
अब हमने जो मूंगफली पीस कर तैयार करी थी, वह भी हम इसी साबूदाने में मिक्स कर देंगे। इसको हमने चम्मच से बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम खिचड़ी बनाने के लिए कढ़ाई ले लेते हैं, उसमें दो चम्मच OIL लेंगे। OIL गर्म होने पर हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा चटकते ही हम इसमें डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। आधा इंच अदरक का टुकड़ा। इसको दो मिनट के लिए भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे सात से आठ CURRY LEAVES. इसको भी हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच मूंगफली डालेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे ताकि यह बिल्कुल मूंगफली क्रिस्पी हो जाए। मूंगफली हमारी अच्छे से भूनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें एक उबला हुआ आलू लेंगे। उसको मैंने बारीक काट कर रख लिया था। इसको भी हम इसी में मिक्स करके पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। आलू को लगातार चलाते हुए हमें भूनना है ताकि यह कढ़ाई पे चिपके नहीं और उसको भून लेते हैं। आलू हमारे अच्छे से भूनने कर जब तैयार हो जाएँगे तब हम इसमें sabudana डालेंगे। ये देखिए आलू अच्छे से हमारे भूनकर तैयार हो गए हैं और जो मूंगफली और sabudana हमने मिक्स किया था वो हम इसी में डालेंगे। आप देख सकते हो ये बिल्कुल एक एक मोती की तरह दाना गिर रहा है। यह इसी तरीके से बिल्कुल खिली खिली खिचड़ी बनकर तैयार होएगी। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। ये मैंने सेंधा नमक डाला है, आधा चम्मच काली मिर्च, क्योंकि हम ये खिचड़ी व्रत के लिए बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें सेंधा नमक और काली मिर्च यूज़ कर, करेंगे। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसको थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए मैं इसमें एक नींबू डालूँगी। नींबू को हम अच्छे से चारों तरफ फैलाते हुए निचोड़ लेंगे। ये हमने एक नींबू निचोड़ लिया है और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस खिचड़ी को हम अच्छे से फैला देते हैं और इसको 10 मिनट के लिए ढककर लो फ्लेम पर पकने देते हैं। जब हम ढक्कन लगा के पकाएंगे तो जो दाना नहीं भीगा होगा वह भी अच्छे से इसमें पककर तैयार हो जाएगा। 10 मिनट हो चुके हैं, अब हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारी खिचड़ी बिल्कुल अच्छे से पककर तैयार हो गई है।
इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अगर आपको पसंद हो तो आप डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, ये हमारी साबूदाने की खिचड़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप अपने अनुभव कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।
आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को दबाइए ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।